हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून। और इस स्ट्रीम में हम बात करेंगे Rane Brake Lining Limited के क्वार्टर टू के रिजल्ट के बारे में। यहाँ पे कंपनी ने अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट अनाउंस कर दिए हैं, जो कि मैं आप लोगों के साथ इस टीम के माध्यम से शेयर करूँगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो भी वैल्यू है वो है करोड़्स में, और मैं बात करने वाला हूँ कंसोलिडेटेड बेसिस पे। तो स्क्रीन को मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको क्लियरली दिखाई दे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो टोटल इनकम है कंपनी की सितंबर क्वार्टर में वो है 126 करोड़ की। और वहीं बात करें लास्ट क्वार्टर की, जून क्वार्टर की, तो जून क्वार्टर में जो कंपनी की टोटल इनकम थी वो थी तकरीबन अट्ठानवे करोड़ की। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कंपनी की टोटल इनकम में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। अब अगर बात करें लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम किस तरीके की थी, तो आप देख सकते हैं कि लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में जो कंपनी की टोटल इनकम थी वो थी 107 करोड़ की। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, दोनों ही बेसिस पे यहाँ पे जो कंपनी की इनकम है वहाँ पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। अब बात कर लेते हैं एक्सपेंसेस की। तो आप देख सकते हैं कंपनी के जो एक्सपेंसेस हैं वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी, दोनों ही बेसिस पे यहाँ पे बढ़े हैं। अब बात कर लेते हैं प्रॉफिट फॉर टैक्स की। तो आप देख सकते हैं कि प्रॉफिट फॉर टैक्स में काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, क्योंकि जून क्वार्टर में जो प्रॉफिट फॉर टैक्स था वो था तकरीबन दो करोड़ का, और वहीं जो सितंबर क्वार्टर है करंट ईयर का, वहाँ पे जो प्रॉफिट फॉर टैक्स है वो है तकरीबन नौ करोड़ का। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत अच्छी ग्रोथ कंपनी के प्रॉफिट में देखने को मिल रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। और बात करें अगर लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में कंपनी का किस तरीके का प्रॉफिट था, तो लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में जो प्रॉफिट फॉर टैक्स था वो था तकरीबन साढ़े सोलह करोड़ का। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे आ, हमें गिरावट देखने को मिलती है कंपनी के प्रॉफिट में। अब बात कर लेते हैं नेट प्रॉफिट की। तो आप देख सकते हैं कि नेट प्रॉफिट जो रहा वहाँ पे हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है, क्योंकि जून क्वार्टर में जो नेट प्रॉफिट था वो था पौने दो करोड़ का, और करंट ईयर का जो सितंबर क्वार्टर है वहाँ पर जो नेट प्रॉफिट निकल के आया है वो है तकरीबन साढ़े पाँच करोड़ का। तो यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे नेट प्रॉफिट में काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें गिरावट देखने को मिलती है, क्योंकि लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में जो कंपनी का नेट प्रॉफिट था वो था तकरीबन साढ़े ग्यारह करोड़ का। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है वहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। अब बात कर लेते हैं कॉम्प्रिहेंसिव इनकम की। तो आप देख सकते हैं कि टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम को मिला के जो नेट प्रॉफिट निकल के आता है वो है तकरीबन पौने पाँच करोड़ के आसपास का सितंबर क्वार्टर में, करंट ईयर के सितंबर क्वार्टर में। और वहीं जून क्वार्टर में जो था वो था तकरीबन एक करोड़ का। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे प्रॉफिट में अच्छी ग्रोथ है, नो डाउट, लेकिन अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करें तो यहाँ पे गिरावट देखने को मिलती है कंपनी के प्रॉफिट में। अब बात करें ईपीएस की, तो आप देख सकते हैं कि ईपीएस में हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है, क्योंकि जून क्वार्टर में 2.23 का ईपीएस था, वहीं जो करंट ईयर का सितंबर क्वार्टर है वहाँ पे जो ईपीएस है वो है सेवन का। तो आप देख सकते हैं कि ईपीएस में काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे गिरावट देखने को मिलती है।
क्योंकि लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में जो कंपनी का ईपीएस था वो था 14.57 का। उसके कंपैरिजन में आप देख सकते हैं कि जो करंट ईयर का सितंबर क्वार्टर है वहाँ पर जो ईपीएस है वो है 7 का। तो यहाँ पे कंपनी के जो रिजल्ट रहे हैं वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे काफ़ी अच्छे रहे हैं। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो घटा है और यहाँ पे कंपनी ने किसी भी तरीके का कोई डिविडेंड अनाउंस नहीं किया है। ये कंपनी Auto Ancillary Sector को बिलोंग करती है और ये स्टॉक मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। रिजल्ट आने के बाद आप यहाँ पे एक्शन देख सकते हैं कि इस समय तकरीबन पौने तीन परसेंट की गिरावट के साथ ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। आप देख सकते हैं कि अगर यहाँ पे रिजल्ट बेसिस पे कि कोई गिरावट देखने को मिलती है, क्योंकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी की परफॉर्मेंस खराब रही है, कंपनी का नेट प्रॉफिट कम है, लेकिन अगर कोई गिरावट होती है तो मेरा ऐसा मानना है, मैं किसी को सजेस्ट नहीं करता, मेरा ऐसा मानना है कि ये स्टॉक आपको अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए। लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट दे सकता है। और करंट टाइम पे आप देख सकते हैं कि जो ट्रेड कर रहा है ये स्टॉक आठ सौ सत्तावन रुपये पचहत्तर पैसे पे कर रहा है और उसका जो 52 वीक हाई है वो है एक हज़ार दो सौ नौ रुपये का। तो ऑलमोस्ट अपने मिड रेंज में ये समय ट्रेड कर रहा है। तो अगर कोई बहुत ज़्यादा गिरावट होती है तो मैं तो सजेस्ट करूँगा कि इसको बाय करके चलना चाहिए। और आपको बहुत जल्दी जिस तरीके की हम तेज़ी देख रहे हैं ऑटो सेक्टर में, तो मुझे लगता है कि Auto Ancillary Sector में भी वो तेज़ी हमें देखने को मिलेगी आगे आने वाले टाइम पे, तो स्टॉक को बाय करके चलना चाहिए। तो अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट स्ट्रीम में किसी और कंपनी के साथ, किसी और रिजल्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।